कक्षा दसवीं की board pariksha में अधिकतर विद्यार्थी फेल हो जाते हैं पूरे साल पढ़ने के बाद भी, क्योंकि उनको सही जानकारी नहीं है। अगर आपको भी सही जानकारी नहीं है, आपको भी डर है कक्षा दसवीं में फेल होने का, या फिर आपका बिल्कुल भी सिलेबस कंप्लीट नहीं है, तो ये वीडियो आपके लिए होने वाली है, क्योंकि इस वीडियो में हम आपको वो जानकारी बताने वाले हैं जो कि 10% स्टूडेंटों के पास होती है, क्योंकि वो 10% स्टूडेंट कम समय के अंदर अच्छी परसेंट बना लेते हैं और फेल होने का कोई भी चांस नहीं है। अगर आपको भी डर है तो आज से ये डर आपको ख़त्म हो जाएगा, क्योंकि हम आपको वो तरीका बताने वाले हैं जिससे आप अच्छे से अच्छे अंक लेकर आ सकते हैं हर सब्जेक्ट के अंदर। अगर आपका बिल्कुल भी सिलेबस कंप्लीट नहीं है तो इस वीडियो को आप ध्यान से देख लीजिएगा। नमस्कार छात्रों, आप देख रहे हैं study Grow चैनल। अगर आपने अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो जल्दी से लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर करके प्रेस कर लीजिएगा। तो चलिए अब शुरू करते हैं। छात्रों, इस वीडियो में मैं आपको दो तरीके से बताने वाला हूं। फर्स्ट तरीका तो उन छात्रों के लिए है जिनका सिलेबस जीरो है, यानी कि उनको बिल्कुल भी कुछ भी याद नहीं है अभी तक, तो उनके लिए 50% बन जाए या फिर उससे ज़्यादा बन जाए, कम से कम 50% से ऊपर मैं आपको इस वीडियो के अंदर बनवा दूंगा। इस वीडियो को पूरा लास्ट तक अवश्य देखिएगा, लेकिन मेहनत आपको करना होगा। और सेकंड बात उन छात्रों के लिए है कि जिन छात्रों का सिलेबस आधा अधूरा कितना कंप्लीट है, वो अच्छे से अच्छे अंक लेकर आ सकें, तो उनके लिए भी तरीका यहाँ पर मैं बताने वाला हूँ। अस्सी प्लस परसेंट, यानी कि अस्सी प्लस परसेंट आप बना पाओगे इस वीडियो को देखने के बाद में। अगर आपको पूरा सिलेबस याद है तो आप और भी अच्छे परसेंट बना पाओगे। तो ये वीडियो सभी प्रकार के छात्रों के लिए है, फुल वॉच करना। तो चलिए सबसे पहले हम उन छात्रों की बात कर लेते हैं जिनको फेल होने का डर है और जिनका सिलेबस बिल्कुल भी याद नहीं है। तो सबसे पहले हम उन छात्रों के लिए बात करने वाले हैं जो कि फर्स्ट कैटेगरी में आते हैं, यानी कि जिनका सिलेबस जीरो है, उनको फेल होने का भी डर है। तो उन छात्रों को पास कैसे होना है, वो भी अच्छे अंकों के साथ, तो उनको सबसे पहले अपने पास होने की व्यवस्था करना चाहिए, ना कि पूरे सिलेबस पर विशेष ध्यान देना चाहिए। सबसे पहले आपको उन पार्ट को या इकाई को देखना है जो कि ज़्यादा ज़्यादा अंक के उनमें से क्वेश्चन आने वाले हैं, तो सबसे पहले उन पर विशेष ध्यान देना है। जैसे कि पार्ट इकाई वन यहाँ पर मैथ का है, इसी प्रकार से हर सब्जेक्ट में आपको अप्लाई करना है। मैं आपको एग्जाम्पल के तौर पर यहाँ पर बता रहा हूँ। तो पार्ट वन छः नंबर का आएगा, सेकंड पाँच नंबर का आएगा और थर्ड वाला सात नंबर का आएगा। इसके बाद में कुछ नीचे से देख लेते हैं, बारह यहाँ पर छः नंबर का आएगा और पाँचवा पाँच नंबर का आएगा और यहाँ पर दसवां पाँच नंबर का आएगा। तो इस प्रकार से कुछ ऐसी इकाई देख लेना है जिससे कम से कम हमको 40 नंबर के अच्छे से तैयारी कर लेना है पहले तो, क्योंकि ये हमें पास करवाएंगे। और इसके बाद में क्योंकि आपके पास समय भी कम है तो इसमें यही ट्रिक अपनाई जा सकती है कि आपको सबसे पहले पास होने की व्यवस्था करना है 40 नंबर की। ये कुछ ऐसे बड़े-बड़े पार्ट आपको छांट लेना है 40 नंबर तक के, और इसके बाद में बाकी का जो सिलेबस बचा उसके आपको इम्पोर्टेंट क्वेश्चन पर विशेष ध्यान देना है, क्योंकि ये जब आपका समय ये 40 नंबर का सिलेबस कंप्लीट हो जाता है आपका हर सब्जेक्ट का, इसके बाद में आपको जो बाकी का सिलेबस है उसके इम्पोर्टेंट क्वेश्चन को आपको करना है। तो इस प्रकार से आप फिफ्टी प्लस परसेंट, साठ, पचास साठ परसेंट की आसानी के साथ बना सकते हैं और यही छात्र करते हैं। तो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन हम अपने इस चैनल पर अवेलेबल करा देंगे और वेबसाइट पर भी अवेलेबल करा देंगे study grow डॉट कॉम पर। अब हम सेकंड कैटेगरी वाले छात्रों की बात कर लेते हैं, यानी कि जिनका जो सिलेबस है वो आधा अधूरा है, पूरा कंप्लीट नहीं हुआ है, तो उस सिचुएशन में उन छात्रों को क्या करना चाहिए। तो उन छात्रों को सबसे पहले तो जैसे कि हम इकाई वन देख रहे हैं यहाँ पर, सबसे पहले आपको पूरा सिलेबस कंप्लीट करना चाहिए। किस प्रकार से करना चाहिए आपको, इस प्रकार से करना चाहिए, जैसे कि यहाँ पर अध्याय वन है जिसमें से छः अंक आएगा और यहाँ पर दो ऑब्जेक्टिव आने वाले हैं और दो दो अंक के दो क्वेश्चन आने वाले हैं। तो सिर्फ आपको बड़े क्वेश्चन पर ध्यान नहीं देना है, क्योंकि इसमें से दो दो नंबर के तो आने ही वाले हैं और इसमें से दो ऑब्जेक्टिव आने वाले हैं, तो आपको ऑब्जेक्टिव पर विशेष ध्यान देना है, दो दो अंक वाले क्वेश्चनों पर, सवालों पर विशेष ध्यान देना है। तो इसी प्रकार से हर सब्जेक्ट के लिए ये ट्रिक अप्लाई करना है। अगर आप बड़े-बड़े में टाइम वेस्ट करोगे तो आपका टाइम ख़राब होगा, तो इसलिए आपको यही चीज़ कॉन्सेंट्रेट करना चाहिए आपको हर सब्जेक्ट के लिए। और इसके बाद में है हमारा सेकेंड, थर्ड, इसी प्रकार से सभी पार्ट को आपको देखना है। यहाँ पर मैं जल्दी से समझा रहा हूँ आपको। और इसी प्रकार से हर सब्जेक्ट में ये ट्रिक अपनाई करना चाहिए, चाहे आप फर्स्ट कैटेगरी के स्टूडेंट हो यानी कि जिनका सिलेबस भी जीरो हो, या फिर आपका सिलेबस पूरा हो, तो भी आपको यही ट्रिक अपनाई करना चाहिए रिवीजन के टाइम, क्योंकि आज अब जो टाइम बचा है वो सिर्फ रिवीजन का टाइम बचा है। इसमें आपको याद करोगे ज़्यादा तो आपका माइंड इधर उधर जाएगा और आप फेल हो जाओगे। तो इस सिचुएशन में आपको कॉन्सेंट्रेट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पर करना है, आईएमपी क्वेश्चन पर, और क्वेश्चन बैंक जो जारी की गई हैं उन पर आपको विशेष ध्यान देना है, और मॉडल क्वेश्चन पेपर जो हैं उन पर आपको सॉल्व कर करके देखना है। और क्वेश्चन पेपर जब, जब तक आप मॉडल क्वेश्चन पेपर सॉल्व नहीं करोगे, जब तक मॉडल क्वेश्चन पेपर आप सॉल्व नहीं करोगे तब तक आपको एक्सपीरियंस नहीं मिलेगा। इसलिए टेंथ board pariksha देने से पहले आपको दो तीन एक मॉडल पेपर सॉल्व कर लेना चाहिए घर पर ही, जिससे कि आपकी राइटिंग भी सुधरेगी और आपका जो टाइमिंग भी कम होगी, यानी कि कम समय में आप अधिक लिख पाओगे। और कोई क्वेश्चन रह गया है, सबसे पहले आप उत्तर पुस्तिका में उस क्वेश्चन को करके आइएगा, जो कि आपको अच्छे से आ रहा है, यानी कि अच्छे से जो आपको क्वेश्चन आ रहा है आपको सबसे पहले उसको करना है। इसके बाद में जो थोड़ा बहुत आ रहा है जिसमें आप अटक सकते हैं उसको आपको लास्ट में करके आना है। अगर आपको पूरे आ रहे हैं तो आप क्रमबद्ध तरीके से करके आएँ, यानी कि नंबर बाय नंबर करके आएँ। तो छात्रों आपको ये ट्रिक कैसी लगी आ, कमेंट सेक्शन में कमेंट करके अवश्य बताइएगा। अगर आपको वीडियो हेल्पफुल लगी हो तो अपने दोस्तों को भी शेयर कर दीजिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।